कराची की पुरानी रिवायात में शामिल भाई नासिर कलेजी वाले की दुकान तकरीबन 40 साल से ये जगा कलेजी के शौकीनों का ठिकाना है मसालेदार और चटपटी कलेजी जबान पर रखें तो जाय का याद रह जाए यहां मिलते हैं आलू कबाब, दाल कबाब, कलेजी और तिल्ली भी कलेजी और तिल्ली चाहें तो प्लेट ले या चाहें तो बर्गर बन वाले दुकान मौजूद है कराची के इलाके हुसेनाबाद में बैंकल हबीब के सामने वारी गली में और टाइमिंग है दुपहर दो से रात एक बजे तक आलू और डाल के कबाब मुझे कुछ खास नहीं लगे तिल्ली भी बस मुनासिव ही थी लेकिन मसालेदार चटपटी कलेजी ने कहने पर मजबूर कर ही दिया यह मज़ा आ गया उस्तार असलाम अलेकम दोस्तों अमीर है आप सब खेरियत से होंगे महमद पराद एक वार फिर आपकी खिदमत में हाजर है इस पर में मौझूद हूँ कराची में हुझानाबाद पूड स्ट्रीट के करीब फूड स्ट्रीट पर तो नहीं हूँ थोड़ा से अंदर जागी लेकिन आपक निकाला है कि आपके मज़े आरे माले 40-40 साल पुरानी करीजी में कराची में चाली साल करांई क्लीजी की दूप जो हमारे पास कले जी होती है जो हमारी पेशाल है और तिली अलुकी कवाब होती है और दाल की कवाब होती है की जी जाती है दूसरी भरगगे है और ल्ग लाग से प्लेट में प्लेट difvy और नबी प्लेट में भागे में यह अई उन्ली होती है कीलेजी कृनल भी 2006 अबसंदुरह से बर्लाज फ्रू रखना है और दूसरी बाहन से वग्राइब है धिक एक होगना लोकेशन में को सब्सक्राइब है ब्लकुत बैंक नारा उसकी सामने वाली गली प कली है और यह ना नार भाई चुकी है और साथ में है तिली है अचै आपको मिलता है अगर बाहर से इस तरह खरीदना चाहें और यह हमारे पास बन कलेजी अगर थोल के सब्सक्राइब और यह यह इनकी कलेजी वी जो है वो काफी खास है हैुइ संग से प्रक्राइभ कराची तो नहीं मिलतीया बहुत कम मिलतीया दूसरी चीज यह है चिल्ली तकरीबन नहीं मिलती है इसके साथ वह अगर आप दिया है और इसके साथ अपना पकावा मसाला जो है जिली अची है लेकिन बन कलेजी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है तो मेरी तरश से बिल्कुल recommended है एडस से हुसेना बाहर हुसेना बाहर हुसेना बाथ पूद स्ट्रीट है कराची में महाँ पर दैंक लजी नगे और कि इसवी बहुत मश्चूर हैं आप किसी ते भी समे बुचेंगे आप यहाँ पर इसली बाउच सäकता है कि वीडियो पर शिया गाइज करें, के ले चैल के अगरे हैंट लिकुभण के शेल है